आइडल कंडीशन एक्सप्लोर करते हैं। नमस्कार, मैं अमित द्विवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल PowerOnWheel पर। और अब एक ऐसी खबर मेरे पास है जिसे सुनकर आपको अच्छा लगेगा अगर आप दीवाने हैं मोटरसाइकिलों के। तो Jawa Yezdi adventure की कीमत भी कम हो गई है और एक इसे फेसलिफ्ट भी मिल गया है। तो क्या कुछ yezdi adventure में अब आ गया है और क्या आपको yezdi adventure खरीदना चाहिए और क्या yezdi adventure के अलावा जो और विकल्प हैं उधर भी जाने की कोशिश करनी चाहिए और अब जावा को क्या कुछ करना चाहिए जिससे और ज़्यादा वो जनता तक पहुंच बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको सब कुछ बताते हैं 2024 Jawa Yezdi adventure के बारे में और आपको बताते हैं कि क्या कुछ इसमें चेंज हुआ है और इस मोटरसाइकिल के सहारे आप कहां-कहां जा सकते हैं। तो कुछ हाइलाइट्स की बात करते हैं जो आपको यहाँ पर ज़रूर जानना चाहिए। तो Jawa Yezdi adventure की जो कीमत है कम हो गई है, दो लाख नौ हज़ार नौ सौ रुपये एक्स शोरूम कीमत से इसकी शुरुआत होती है। ये मोटरसाइकिल आपको तीन वेरिएंट में मिलती है। तो तीन वेरिएंट का अगर बात करें तो ये कलर के हिसाब से इन्होंने वेरिएंट बना रखे हैं। तो अगर आप इनका टोर्नाडो ब्लैक खरीदते हैं तो उसकी कीमत दो लाख नौ हज़ार नौ सौ रुपये है। और अगर आप इसका mid variant Magnite maroon D T यानी कि ड्यूअल टोन लेंगे तो उसके लिए आपको दो लाख बारह हज़ार नौ सौ रुपये चुकाने पड़ेंगे। और साथ में ही अगर आप वोल्फ ग्रे ड्यूअल टोन पर जाएंगे तो उसके लिए आपको दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये देने पड़ेंगे। और अगर आप इसका टॉप वेरिएंट खरीदते हैं जो कि ग्लेशियर वाइट डी टी है तो दो लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये देने पड़ेंगे। और अगर इस कीमत को आप कंपेयर करेंगे तो ये पहले की तुलना में आपको थोड़ी सस्ती नज़र आएगी। तो जो वेरिएंट बनाए इन्होंने उसमें आपको कुछ ऐसा बड़ा चेंज नहीं मिलेगा और रंगों के आधार पे कीमत आगे पीछे हो रही है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब आपको बताते हैं कि इसमें बदलाव क्या हुआ है। अब बात करते हैं इंजन की। तो इंजन को अब ये लोग जो अपने प्रेस रिलीज के माध्यम से बता रहे हैं, बोल रहे हैं न्यू इंजन है, लेकिन इस इंजन में क्या कुछ मिल जाता है उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो जो ये वाला अब आपको इंजन मिलेगा ये इनका न्यू जनरेशन Alpha2 तीन सौ चौंतीस सीसी का liquid-cooled engine है, जिससे आपको मिलेगी जो पावर डिलीवरी ये लोग ऑफर कर रहे हैं, जो बता रहे हैं, इन्होंने दावा किया है, उसके हिसाब से उनतीस दशमलव छः का पावर आउटपुट देगी और उनतीस दशमलव नौ एन एम का ये टॉर्क जनरेट करेगी। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं कि किस तरीके का किया गया है। हालांकि जो इसमें चेंजेस किए गए हैं उसका कितना अधिक प्रभाव पड़ा है बाइक के परफॉर्मेंस पर, जब हम बाइक चलाएंगे तो उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। आप यहाँ पर सवाल कर सकते हैं कि आप हमारे वीडियो में क्या-क्या जानना चाहते हैं, क्योंकि जब हम इस वीडियो को करेंगे, राइड वीडियो को, तो वहाँ पर आपके सवाल को जरूर एड्रेस करेंगे। तो यहाँ पर इंजन में बदलाव किए गए हैं और माइलेज की अगर चर्चा करें तो माइलेज का कोई दावा इन्होंने नहीं किया है, लेकिन मुझे पहले जो माइलेज टेस्ट किया था 35 से 40 के बीच में माइलेज इसने दिया था। डिपेंड करता है आप राइड कैसे करते हैं, लेकिन राइड एंड हैंडलिंग बहुत अच्छी थी yezdi adventure की। तो क्या इसकी राइड एंड हैंडलिंग अब उतनी ही बेहतर होगी जैसे पुरानी वाली थी या उससे थोड़ी बेहतर हुई है, इसका जवाब आपको बाद में मिलेगा। अब बात करते हैं उन कुछ बदलावों की जिसकी वजह से इसकी हैंडलिंग बेहतर हो सकती है, ऐसा कंपनी का दावा है। तो इसमें जो कुछ हमारे पास सामने फीचर्स दिए गए हैं उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो yezdi adventure में अब नया इंटीग्रेटेड मेन केस दिया गया है विद न्यू डेकल पैनल। अब उसका फ़र्क कितना पड़ेगा इस पे, हालांकि बता रहे हैं कि उससे जो है ऑफ रोडिंग वगैरह थोड़ी सी और बैलेंसिंग हो जाएगी और आप बैलेंस से ऑफ रोडिंग कर पाएंगे, लेकिन जब उसको चलाएंगे तो उसका जिक्र किया जाएगा। इसमें आपको क्लास लीडिंग 220 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। ऐसी मोटरसाइकिलों में ग्राउंड क्लियरेंस जितना बेहतर होता है, उससे क्या होता है कि आप जब फुटपेग पर खड़े होते हैं ना, तो बाइक को अच्छे से चला पाते हैं उस जगहों पर जहां पर रास्ते टूटे फूटे हैं। पहले लोग लेह लद्दाख जाते थे इसीलिए कि उनको जो है फुटपेग पर खड़े होकर चलाने का मौका मिलता था, लेकिन अब बी आर ओ ने ऐसी सड़कें बना दी हैं कि अब खूबसूरत सड़कों का नज़ारा आपको लेह लद्दाख जब जाओगे तो वहाँ पर देखने को मिलेगा। तो वहाँ पर चैलेंजेस बहुत कम बचे हैं ऑफ रोडिंग वाले, लेकिन इस मोटरसाइकिल से आप ऑफ रोडिंग कर सकते हैं और जब हमारे पास ये मोटरसाइकिल आएगी तो ऑफ रोडिंग करके आपको बताएंगे, दिखाएंगे कि कितनी सशक्त हो गई है ये ऑफ रोडिंग में। इस नई yezdi adventure में आपको नया संप गार्ड भी देखने को मिलेगा जिसका आपको अलग फ़ायदा मिल सकता है। अब बात करते हैं रंग की, क्योंकि जितने अच्छे रंग होंगे उतनी ज़्यादा व्यावहारिकता बढ़ जाती है मोटरसाइकिल या फिर गाड़ी की। हर जगह पे रंग मैटर करते हैं, खास करके अगर आप भारत जैसे देश में कारोबार कर रहे हैं तो कलर पर अच्छा खेला है जावा ने अपनी yezdi adventure के। तो अब बताता हूँ इसमें किन किन रंगों में ये मिलेगी, क्या कुछ रंग ऐड किए गए हैं, इसमें जोड़े गए हैं या नहीं। अब ये मोटरसाइकिल आपको मैट और ड्यूअल टोन रंगों के साथ सजी धजी नजर आएगी। जो नए रंग इसमें ऑफर किए गए हैं उसकी भी चर्चा कर लेते हैं, आपको बताते हैं कौन कौन से रंग इसमें आपको मिलेंगे। तो एक तो रंग आपको इसमें मिलेगा tornado black, midnight maroon, wolf grey और ग्लेशियर वाइट। और ये जो रंग देख रहे हैं इन्हीं रंगों के आधार पर डिफाइन होता है इस मोटरसाइकिल का वेरिएंट। तो जो रंग है उसकी अलग-अलग कीमत आपको देनी है। अब आप पर निर्भर करता है कि आपको मोटरसाइकिल में कौन सा रंग चाहिए। हो सकता है जो रंग आपको पसंद है वो थोड़ा सस्ता पड़े। ऑफ रोडिंग के शौकीनों के लिए ये मोटरसाइकिल अब यहाँ पर अवेलेबल है। कहीं से भी डीलरशिप से आप इसकी प्राप्ति कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो बुकिंग वगैरह कुछ नहीं है, जाइए, अगर अवेलेबल होगी तो आपको हाथ के हाथ मिल जाएगी। लेकिन इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं उसकी चर्चा कर लेते हैं और बताते हैं कि क्या-क्या फीचर्स इसमें आपको और मिलेंगे। तो भैया आपको इस मोटरसाइकिल में राइडिंग मोड्स मिल जाएंगे जो राइडर अपने हिसाब से चूज कर पाएगा। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल में USB charger, Bluetooth connectivity, turn by turn navigation, जैसे फीचर्स मिलने वाले हैं जो आपके स्मार्टफोन से अच्छे से कनेक्ट होंगे। तो एक कनेक्टेड बाइक भी होने वाली है जो आपकी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके मोबाइल पर बता देगी। तो चलते चलते आपको बता देते हैं कुछ इसके स्पेसिफिकेशन, जो और चीज़ें आप जानना चाहते हैं इस मोटरसाइकिल के बारे में। इसके बाद में इसकी आवाज़ भी आपको सुनाएंगे और फिर हम इस वीडियो को करेंगे खत्म।
आइडल कंडीशन एक्सप्लोर करते हैं।
तो स्पेसिफिकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर जो कंप्रेशन रेशियो आपको मिलेगा वो इलेवन अनुपाते वन इतना मिलने वाला है। साथ में जो व्हील बेस है 1465 मिलीमीटर का है, जो सीट हाइट है वो है 815 मिलीमीटर का। और आपने बहुत सारी मोटरसाइकिलों पे देखा, जो पहले मैं चला रहा था वहाँ पर बैठकर बताया था, तो उससे थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस मिलेगा, लेकिन ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं। गियर बॉक्स सिक्स स्पीड का इसमें मिलेगा, फ्रंट सस्पेंशन टेलीस्कोपिक फॉर्क्स दिया गया है। और अगर रियर सस्पेंशन की बात करेंगे तो monoshock absorber with linkage seven step adjustable pre load आपको ये मिलता है, तो आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर आप फ्रंट और रियर ब्रेक की बात करेंगे तो यहाँ पर disc with floating caliper with ABS आपको मिलता है इस मोटरसाइकिल में। अगर डिस्क के साइज़ की बात करेंगे जो सामने दिया गया है 320 एम एम का डिस्क साइज़ है, जो रियर डिस्क साइज़ है उसका साइज़ है 240 एम एम। फ्रंट टायर नब्बे नब्बे इक्कीस और रियर टायर 130 80 17 का दिया गया है। इस मोटरसाइकिल का कुल वजन एक सौ सत्तासी किलोग्राम है, यानी कि अच्छी भली वजनी मोटरसाइकिल है। कितना माइलेज देगी, कैसे परफॉर्म करेगी, कैसे टर्न करेगी, कैसा ऑफ रोड करेगी, ये सब कुछ आपको बताएंगे अपने राइड वाले वीडियो में। तो हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या आपको लगता है कि जो इसके पहले yezdi adventure आप देख चुके हैं उसकी तुलना में इसमें कोई परिवर्तन आपको नज़र आ रहा है? अगर आपने आइडेंटिफाई किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में सवाल भी दागते जाइएगा जिसका जवाब आप हमारे वीडियो में देखना चाहते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। अपना बहुत सा ध्यान रखिएगा।